सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग प्राचीन पाश्चात्य दर्शन में सोफिस्टों का दर्शन जो है उसे जानते हैं। जो सोफिस्ट हैं उनका क्या दर्शन है उसको जानते हैं। देखिए, सोफिस्ट दार्शनिकों का उदय एनेक्जेगोरस के बाद होता है। सोफिस्ट विचारक विश्व की उत्पत्ति के संबंध में प्रकृतिवादी व्याख्या के स्थान पर अपने दर्शन को मानव केंद्रित बना देते हैं। ग्रीक दर्शन के इतिहास में उन्हें मानव केंद्रित विचारधारा का मूल प्रवर्तक माना जाता है। उनके दर्शन में ग्रीक विचारधारा का द्वितीय युग प्रारंभ होता है। यह काल यूनान में प्रजातंत्र के अभ्युदय का युग है। इस युग में कुलीन वर्ग और सामान्य जनता के बीच एक लंबे संघर्ष के बाद यूनान में प्रजातंत्र की स्थापना हुई। प्रजातंत्र की स्थापना के परिणाम स्वरूप जनता को राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेने का अवसर मिला। यूनान के कई एक छोटे-छोटे प्रजातंत्रों ने अपने संविधान बना लिए। प्रजातंत्र के विकास के कारण धार्मिक मान्यताओं का ह्रास हुआ, क्योंकि प्रजातंत्र आया तो जो धार्मिक मान्यताएं हैं उनमें थोड़ी-थोड़ी कमी आने लगी थी। सोफिस्टों के युग में शिक्षित बुद्धिजीवियों का देवी देवताओं और चमत्कारिक शक्तियों की सत्ता में विश्वास समाप्त होने लगा। कुलीन तंत्र और धार्मिक मान्यताओं के बहिष्कार के साथ-साथ परंपरागत रीति रिवाज एवं प्रचलित सामाजिक नैतिकता के प्रति भी अनावस्था हो गई, मतलब आस्था धीरे धीरे कम हो गई। इस प्रकार इन बदली हुई सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक परिस्थितियों में प्रायः लोगों ने नैतिक प्रतिबंधों की उपेक्षा की। अब विलासिता, लोभ, शिक्षा के व्यवसायीकरण और व्यक्ति की स्वेच्छाचारिता का साम्राज्य स्थापित हो गया। जब लोग बुद्धिजीवी हो गए तो वे ईश्वर की शक्तियों और चमत्कार पर विश्वास धीरे धीरे कम करने लगे। जो सोफिस्ट थे इनकी मान्यता यही थी, और ये लोग विलासिता की तरफ, लोभ और शिक्षा को व्यवसायीकरण के रूप में विस्तारित करने लगे थे। इस बदलते हुए सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक परिवेश में सोफिस्टों ने प्रचलित मान्यताओं की तार्किक व्याख्या करके सस्ती लोकप्रियता प्राप्त करने का प्रयास किया।
प्रोटागोरस सोफिस्ट संप्रदाय के संस्था के संस्थापक माने जाते हैं। उनके अनुयायियों ने इस युग में प्रचलित आचार संहिता को सूत्रों एवं नियम में रूपायित करके उसे युक्ति संगत सिद्ध करने का प्रयास किया, अपनी बातों को मतलब मानवाने का प्रयास किया। उल्लेखनीय है कि सोफिस्ट व्यवसायिक शिक्षक थे। सोफिस्ट विचारकों की रुचि दर्शन शास्त्र की गहन समस्याओं में न थी। वे व्यवहारिक जीवन की आवश्यकता अनुसार शिक्षा देते थे, मतलब जिस समय जिस ज्ञान की जरूरत पड़ती थी वही शिक्षा वो देते थे। प्रोटागोरस, जॉर्जियस आदि इस परंपरा के विचारक थे। वे किसी बात को सिद्ध करने के लिए कुतर्कों का सहारा भी लेते थे। इस प्रकार उनका प्रमुख उद्देश्य किसी भी प्रकार से अपनी बात को सिद्ध करवाना था। इस कारण उन्हें कुतार्किक सोफिस्ट कहा गया। मतलब किसी भी तरह से टेढ़े मेढ़े या जैसे भी मेरी ही बात सिद्ध होगी, यही सोफिस्टों का मेन था। इसमें कुतार्किक भी कहा जाता है। देखिए प्रोटागोरस के बारे में थोड़ा जानते हैं, उन्होंने क्या कहा था, जो ये भी सोफिस्ट के ही प्रथम संस्थापक हैं। कहा गया सोफिस्ट संप्रदाय के प्रवर्तकों में प्रोटागोरस का नाम अग्रण्य है। उन्होंने अपनी विचारधारा का केंद्र एथेंस को बनाया। प्रोटागोरस न केवल दार्शनिक थे बल्कि एक कुशल शिक्षाविद, राजनीतिज्ञ एवं विधि शास्त्री भी थे। उनका प्रसिद्ध कथन है, मनुष्य प्रत्येक वस्तु का मानदंड है। प्रोटागोरस का यह कथन संपूर्ण सोफिस्ट दर्शन का सार है। ज्ञान मीमांसाई दृष्टि से प्रत्येक मनुष्य के लिए वही सत्य है जो उसे सत्य प्रतीत होता है। सत्य व्यक्ति की संवेदना और अनुभूति तक ही सीमित है। इससे स्पष्ट है कि सोफिस्ट सत्य को आत्मनिष्ठ बना देते हैं। देखिए सोफिस्ट ये कहते हैं कि जिस व्यक्ति को जो सही लगता है वही उसके लिए सही है, इस बात को कोई गलत नहीं कह सकता है। सोफिस्टों के अनुसार सद्गुण व्यक्ति का सुख है। यहाँ व्यक्ति से तात्पर्य व्यक्ति विशेष से है। इस सिद्धांत को मानने से सद्गुण की वस्तुनिष्ठता समाप्त हो जाती है। इससे शुभ और अशुभ, उचित अनुचित का भेद समाप्त हो जाता है। जो वस्तु एक व्यक्ति के लिए सुखद है वही दूसरे व्यक्ति के लिए दुखद हो सकता है। इसमें एक वस्तु अच्छी और बुरी, शुभ या अशुभ दोनों प्रतीत हो सकती है। वास्तव में सुख इच्छा तृप्ति का परिणाम है। हमारी इच्छाएं संवेदनाएं हैं। इन संवेगों और भावनाओं को किसी सार्वभौम और वस्तुनिष्ठ नैतिक सिद्धांत का आधार नहीं माना जा सकता। अतः स्पष्ट है कि सद्गुण और सुख दोनों को परस्पर अभिन्न नहीं माना जा सकता। आगे चलकर सोफिस्टों के इस मत का प्लेटो ने खंडन कर दिया।
देखिए इसमें ये कहा गया, इन्होंने कहा कि जो एक व्यक्ति के लिए सत्य है वही सत्य कहा जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि जो सत्य उसके लिए दूसरे के लिए भी सत्य हो या सुख हो। अब किसी एक व्यक्ति का मान लीजिए तबीयत सही है, उसे आम दिए तो उसे आम स्वाद में अच्छा लगेगा, कोई बीमार है उसे दिए तो आम नहीं अच्छा लगेगा ना। किसी को कोई गाना मधुर लगता है और वही गाना किसी को बुरा भी लगता है। तो वही कह रहा है व्यक्तिनिष्ठ। सोफिस्ट का नाम था एक विशेष व्यक्ति को ही कोई चीज़ अच्छा लग सकता है, ये नहीं कि दूसरे को भी अच्छा लगे, लेकिन जो उसके लिए सत्य है वो सत्य है, जो उसके लिए अच्छा है वो अच्छा है। जार्जियस को देखते हैं, ये भी सोफिस्ट थे। सोफिस्ट संप्रदाय के विचारकों में संशयवादी जार्जियस का नाम प्रसिद्ध है। वे सत्य की व्याख्या व्यक्ति के सापेक्ष रूप में करते हैं। यदि किसी व्यक्ति को पीलिया रोग हो जाने के कारण सभी वस्तुएँ पीली दिखती मतलब दिखाई पड़ती है, तो वस्तुएँ उस व्यक्ति विशेष के लिए तो पीली ही हैं, भले ही उसका रंग अन्य लोगों के लिए पीला न हो। किसी अन्य व्यक्ति को यह कहने का अधिकार नहीं है कि वह पीला नहीं है। मतलब किसी व्यक्ति को चार्जेस कहते हैं कि अगर व्यक्ति पीलिया हो गया है, भले वो वस्तु लाल हो कोई और रंग का हो, लेकिन जिसको पीलिया हुआ उसे पीला ही दिखेगा। तो कोई ये नहीं कहेगा तुम गलत बोल रहे हो, नहीं, ये कहने का अधिकार नहीं, उसे पीला दिख रहा है तो पीला ही है, भले आपको नीला दिख रहा है। ये जार्जियस का है। सोफिस्टों के अनुसार सत्य आत्मनिष्ठ है, इसलिए जो एक मनुष्य के लिए सत्य है वही दूसरे व्यक्ति के लिए असत्य हो सकता है। इस प्रकार सभी लोगों का सत्य अलग-अलग हो सकता है। यदि प्रत्येक व्यक्ति के लिए सत्य पृथक-पृथक हो तो किसी भी अस्तित्व युक्त वस्तु का ज्ञान प्राप्त करना संभव न होगा। एक वस्तु के स्वरूप का ज्ञान अलग-अलग लोगों को अलग-अलग रूप से हो सकता है। चूंकि सत्य आत्मनिष्ठ होता है, इसलिए एक व्यक्ति का सत्य विषयक ज्ञान अन्य लोगों के ज्ञान से भिन्न होगा। वस्तुतः सोफिस्ट ज्ञान एवं संवेदनों को एक मान लेते हैं। एक व्यक्ति की संवेदनात्मक अनुभूतियां अन्य लोगों की अनुभूतियों से भिन्न होगी, क्योंकि संवेदनाएं नितांत व्यक्तिक होती हैं। सोफिस्टों के इस सिद्धांत का प्रयोग नीति शास्त्र के क्षेत्र में भी किया गया है। वे सापेक्ष नैतिकता के प्रवर्तक माने जाते हैं। उन्होंने अपने समाज में प्रचलित परंपरागत नैतिक सिद्धांत का परित्याग करके मानव केंद्रित नैतिक दर्शन की स्थापना की। उनके अनुसार नैतिकता का अंधानुकरण नहीं करना चाहिए। उनका महत्वपूर्ण योगदान यह है कि उन्होंने नैतिक जीवन मानव के परम शुभ, निश्रेयस एवं मानवतावाद को अपनी विचारधारा का प्रमुख केंद्र बनाया। वास्तव में सोफिस्ट व्यक्तिगत जीवन की शुद्धता और आचरण की पवित्रता पर विशेष बल देते थे।
निष्कर्षतः कह सकते हैं कि सोफिस्टों ने दर्शन को मानव जीवन के निकट लाने का प्रयास किया, परंतु वे मानव मन में निहित सार्वभौम तत्व को न खोज सके। यूनानी दर्शन के विकास में सोफिस्टों के दर्शन को ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थान है। तो हम लोगों ने देखा ये सोफिस्टों का दर्शन था, जो कुतर्क थे, इनका कहना था कि जो हम लोग कह रहे हैं वो सत्य है, जैसे भी अपनी बात को सिद्ध करते थे। प्रोटागोरस जॉर्जियस भी थे, उन्होंने कहा कि जो सत्य होता है आत्मनिष्ठ होता है, मतलब जिस व्यक्ति को जो सत्य है वो सत्य है, किसी को ये कहने का अधिकार नहीं कि नहीं आप गलत बोल रहे हो, झूठ बोल रहे हो। जैसा कि उन्होंने उदाहरण दिया, प्रोटागोरस ने बोला कि माँ जो मनुष्य है प्रत्येक वस्तु का मानदंड है, और जो जॉर्जियस ने बोला था कि अगर किसी वस्तु को पीलिया, किसी व्यक्ति को क्या है पीलिया हो गई तो उसको समस्त वस्तुएं क्या दिखती है, पीली दिखती हैं, भले ही वह किसी और रंग की होती हैं, तो वह उसका अपना व्यक्तिगत मामला है और वो सत्य है, उसे कोई गलत नहीं काट सकता है। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण। सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग जो सुकरात का दर्शन है उसको जानेंगे कि सुकरात की जो दार्शनिक पद्धति है ये क्या है। उसके पहले सुकरात कौन थे, कहाँ के थे, ये जानते हैं, अर्थात उनका थोड़ा सा जीवन परिचय जान लेते हैं। देखिए, जो सुकरात थे, कहा गया है कि सुकरात का जन्म एथेंस के एक गरीब परिवार में हुआ था। वे जिस कुल में जन्मे थे वह परिवार बड़ा ही गरीब था। वह सत्य एवं सदाचार के प्रतीक माने जाते थे। उन्होंने एथेंस के नागरिकों को निःशुल्क भौतिक शिक्षा देने का प्रयास किया। उनके जीवन का लक्ष्य समाज में व्याप्त अज्ञानजन्य बुराइयों को दूर करके युवा पीढ़ी को सत्य और सदाचार की ओर प्रेरित करना था। सुकरात अपने अंतःकरण की पवित्र आवाज़ पर बल देते थे। उन्हें प्रायः अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सुनाई देती थी। उनका संपूर्ण जीवन निर्धनता में व्यतीत हुआ, अर्थात उनका पूरा जीवन गरीबी में ही बीत गया। लेकिन कभी भी धन एवं पद के लिए कार्य नहीं किया। उनके सरल एवं उदार चरित्र के कारण एथेंस के नवयुवक उन्हें अपना गुरु मानते थे। नवयुवक सुकरात के सत्संग को बहुत प्रिय मानते थे। वे सर्वाधिक बुद्धिमान दार्शनिक कहलाए। सुकरात इतने विरम विनम्र थे कि स्वयं को अज्ञानी व्यक्ति मानते थे। उनका कहना था कि मैं केवल एक ही बात जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता।
सुकरात के द्वारा विरचित कोई ग्रंथ उपलब्ध नहीं है। सुकरात के विचार बहुत क्रांतिकारी थे। उन्होंने सोफिस्टों के द्वारा प्रतिपादित विश्व की यांत्रिक व्याख्या का खंडन करके उसकी प्रयोजन मूलक व्याख्या को प्रस्तुत किया। सुकरात पर एथेंस के युवकों को गुमराह करके राज्य के विरुद्ध उकसाने और राष्ट्रीय देवताओं की उपेक्षा करने का आरोप लगाकर उन्हें दंडित किया गया। कारागार में उन्हें जूरी के बहुमत के निर्णय के आधार पर विषपान द्वारा मृत्युदंड दिया गया। मृत्युदंड के समय उनके शिष्य प्लेटो एवं क्रीटो वहीं उपस्थित थे। जब वो जेल में थे तो उसी समय वहीं पर जब उन्हें विषपान दिया जा रहा था, क्योंकि यह सच का मार्ग दिखाते थे, तब ऐसा लगा वहाँ के राजा को कि जो सुकरात है यहाँ के नवयुवकों को गुमराह कर रहे हैं। उन पर यह एक तरह समझ एक झूठा केस बनाया गया और उसी के आधार पर उनको मृत्युदंड दिया गया था, वो भी जहर देकर। थोड़ी सी उनकी पद्धति को जान लेते हैं। देखिए, सुकरात ने ग्रीक विचारधारा के सर्वथा नवीन एवं सर्वोत्तम युग को जन्म दिया, जिसे ग्रीक का या ग्रीक दर्शन का स्वर्ण युग कहा जाता है। सुकरात के आने पर मनुष्य की बुद्धि पुनः आस्थावान बनी। उसने नैतिकता और ज्ञान के क्षेत्र में वस्तुनिष्ठ मानदंडों को स्थापित किया। सुकरात ने सोफिस्टों की दोषपूर्ण उक्तियों का खंडन करके नीतिशास्त्र और ज्ञान मीमांसा के क्षेत्र में नवीन मानकों को स्थापित किया। यद्यपि वह सोफिस्टों के समान मानवतावादी था, तथापि उसका दृष्टिकोण सोफिस्टों से भिन्न था। सुकरात ने सोफिस्टों के सिद्धांत मनुष्य प्रत्येक वस्तु का मानदंड है का निराकरण किया। उसने जीवन की यंत्रवादिता व्याख्या नहीं की। उसके अनुसार मानव जीवन का निर्धारण प्रयोजनवादी दृष्टि से ही संभव है। सुकरात की दार्शनिक पद्धति बहुआयामी उसमें निगमनात्मक पद्धति का पुट होने के साथ साथ संदेह का भी उपयोग किया गया है। सुकरात की संदेह पद्धति सोफिस्टों से भिन्न है। सुकरात का संदेह अस्थायी, काम चलाऊ और तदर्थ था। यह ज्ञान के निश्चित स्वरूप का निर्धारण करने में उपयोगी साबित हुआ। इसके विपरीत सोफिस्टों का संशय अस्थायी था, क्योंकि यह ज्ञान के सार्वभौम एवं वस्तुनिष्ठ मानदंडों के अभाव के कारण था। सुकरात ने संशय का प्रयोग केवल साधन के रूप में किया। वह विश्व की व्याख्या प्रयोजनवादी दृष्टि से करता था। सुकरात ने अपने दार्शनिक विचारों की अभिव्यक्ति के लिए संवादात्मक शैली को अपनाया। उसके अनुसार वार्तालाप के द्वारा सत्य की खोज करना सुविधाजनक होता है। विवादास्पद बिंदुओं पर बहस करने की प्रश्नोत्तरी पद्धति से अभिष्ट निष्कर्ष को प्राप्त करने की सुकरात की पद्धति अत्यंत लोकप्रिय सिद्ध हुई। सुकरात की मान्यता थी कि ज्ञान के लिए सूक्ष्म एवं परिष्कृत परिभाषाएं उपयोगी होती हैं। इन परिभाषाओं के द्वारा ही सामान्य ज्ञान का प्रारंभ होता है। ये परिभाषाएं संप्रत्यात्मक होती हैं। सुकरात ने संप्रत्ययों की रचना के लिए वस्तुओं के सर्वगत लक्षण को ग्रहण करके उनके विशिष्ट लक्षणों के निराकरण पर बल दिया। इसके साथ साथ उन वस्तुओं के विशिष्ट लक्षणों को पृथक करना भी संप्रत्ययों की रचना के लिए उपयोगी होता है। ये संप्रत्यय सार्वभौम, निश्चित एवं बौद्धिक होते हैं। बुद्धिवादी होते हुए भी सुकराती पद्धति में अनुभवों की उपेक्षा नहीं की गई है। सुकरात की पद्धति में निगमन के साथ साथ आगमन का भी प्रयोग किया गया है, परंतु उस युग में दर्शन शास्त्र की वे दोनों विधाएं अविकसित थी। वास्तव में अव्यक्त रूप में सहज भाव से सुकरात के सिद्धांत में भौतिक अनुशीलन और आनुभविक प्रेक्षण की विधाएं अंतर्निहित होती थी। यह उनके मौलिक चिंतन के फलस्वरूप ही संभव हुआ। यह कम महत्वपूर्ण नहीं है कि सुकरात ने दार्शनिक चिंतन के उस आरंभिक युग में ही संप्रत्ययों और परिभाषाओं की रचना में निगमन और आगमन विधि का प्रयोग किया। जो सुकरात थे, इनकी जो विधि थी वह आगमन और निगमन, अपने दार्शनिक पद्धति में इन्होंने आगमन और निगमन इन दोनों पद्धतियों का उपयोग किया। लेकिन उस समय जिसमें कर रहे थे उस समय बहुत ज़्यादा विकसित नहीं था दार्शनिक पद्धति में दोनों विधि, ऐसा कहा जाता है। और आपने थोड़ा सा इनका जीवन परिचय भी देखा कि इनके जीवन में कौन सी घटनाएं घटी थी। क्योंकि जब कोई व्यक्ति एक नया कार्य करता है तो आप जानते ही हैं जो रूढ़िवादिता वाले होते हैं ना, उन्हें थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। सुकरात के साथ भी वही हुआ, जब ये नवयुवकों को सही मार्ग दिखाने का कार्य कर रहे थे तो वहाँ के जो राजा थे उन्हें अच्छा नहीं लगा और वे कहा गया है ना कि जूरी के मोहम्मद से, मतलब उसके आदेश के अनुसार उनको विषपान दिया गया। और ये सही बात कहते थे, इसीलिए वहाँ के युवा उन्हें बहुत पसंद करते थे। सुकरात को एथेंस के जो युवा थे बहुत पसंद करते थे, उन्हें अपना गुरु भी बनाए, इसी कारण ज़्यादा से ज़्यादा उनके शिष्य भी बने। तो हम लोग सुकरात के जीवन परिचय को और उनके दार्शनिक पद्धति को जाना। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।